Friends, Keyword Research एक बहुत important चीज़ है और वो चाए SEO आप website का कर रहे हैं या फिर Google Business Profile का दोनों ही cases में उसकी जरुरत पड़ती है Google Business Profile के case में local keyword research की जरुरत पड़ती है और इस से related अभी तक कोई भी tool वेब पे available नहीं था But guys, आज की एस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक amazing tool keyword research का और साथ ही में local keyword research का भी Keyword research आप इसमें absolutely free of cost कर सकते हैं और local keyword research जिन keywords की आप चाहें वो भी बहुत कम cost में कर सकते हैं guys सिरफ एक token guys, एक token INR में 1 रूपी का होता है और USD में basically 10 token आपको 1 USD में मिल जाते हैं तो जो लोग actually इंडिया से हैं उनके लिए INR में ये applicable होगा जो इंडिया के बहार से हैं उनके लिए USD में applicable होगा बट किसी भी case में guys, ये एक amazing technique है local keywords को find करने की और ये आपको और कहीं किसी tool में नहीं मिलेगी एक बार अगर guys आप proper keyword जान जाते हैं अपनी business profile के लिए तो आपके लिए बहुत असान हो जाता है उसको rank कराना आप उसमें अपने competitors के बारे में भी जान जाते हैं कौन से competitors हैं वो और किस rank में हैं क्या rating है क्या reviews है क्या उनके बारे में details क्या category उन्होंने select कर रखें इतनी सारी जानकरी guys आपको इस tool की मदद से मिल जाएगी और guys सबसे important चीज़ ये keyword research कोई भी कर सकता है अगर आप एक layman है आप एक business owner है आप digital marketing की knowledge नहीं रखते हैं तब भी इस tool की मदद से आप keywords आपको automatically दिखाएगा अगर आपकी Google business profile added है जो की आपकी service products और आपकी categories होती है आपको सिर्फ उनको select करना है और find out करना है जैसा कि मैं इस video में बता रहा हूँ जो की बहुत बहुत simple है तो guys आए चलते हैं मेरे computer screen पे और जानते है keyword research using GBPGM app जी guys हम web version से देखेंगे आप इसको app से भी देख सकते हैं जो की already release हो चुका है तो guys जैसा आपको screen पे दिख रहा होगा ये है हमारा app GBPGM जो की basically web version में है local SEO tools and tips.com website पे मैं इसके बारे में guys ज्यादा नहीं बता हूँगा ये tool आप already जानते हैं नहीं जानते हैं तो guys बहुत simple steps से बता देता हूँ get started पे click करेंगे get started पे click करेंगे और आपने Gmail से auth करेंगे Gmail कौन सा guys Gmail वो Gmail जिससे आपने Google business profile बनाया हुआ है live और active होना चाहिए तो simple है आप click करेंगे get started पे auth करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से आपका profile दिखने लगेगा अगर उस Gmail पे exist करता है और वो active है आपको इस तरह से कुछ दिखेगा आप click करेंगे इस profile पे guys इसके बाद simple है guys आप आएंगे tools option पे tools option में मिलेगा आपको local keyword है ना simple guys local keyword पे guys आजाने के बाद यहाँ पे आपको guys आपके help मिलेगी वो सारे keywords जो कि आपने category सब category में और services में डाले हूई आपको दिखने लगेंगे इसके अलावा भी आप कुछ हो टाइप करना चाहते हैं सर्च करने के लिए तो बिल्कुल कर सकते हैं मैं इसमें से ही कोई एक select करके आपको दिखा देता हूँ जैसे for example marketing agency में select कर लेता हूँ आप एक साथ एक से ज़्यादा keywords भी select कर सकते हैं within city आपको search करना है कि country में search करना है in case of google business profile within city ज्यादा अच्छा work करता है हमने country इसलिए दिया है कि मान लीजे कोई specific keyword है जो आपको within city में नहीं मिलता है कोई searches नहीं मिलते है local keyword के तो आप country में search करके जान सकते हैं कि country के दूसरे cities में ये keyword चलता है चलता है तो कौन competitors हैं और उनके बारे में जान सक दूसरा है guys google search google पे basically आप इसको check करना जाते है google और उसके search partners पे इसमें आप google पे कर लें sufficient है और आप click कर देंगे search पे guys इतना काम guys आप बिल्कुल free of cost कर सकते हैं इसके बाद guys next step आएगा आप ये सारा जो आप देख रहे हैं data आया है पूरा search हो करके इस data को मैं बता देता क्या क्या है इसको आप export कर सकते हैं excel में इसके अलावा guys ये देखिए data इसमें average cpc से लेके highest bid lowest bid competition 3 monthly change stats का ये पूरा search volume का एक graph दिखता है जिससे हमको ये पता चलता है कि keyword ऊपर की तरफ जा रहा है कि नीचे की तरफ जा रहा है हमारे लिए बहुत easy हो जाता है ये search volume है इस keyword का और guys इतना ही नहीं जो keyword आपको समझ में आ जाएगा उसको आप tick करेंगे यहां से tick करने के बाद आप save keyword पे click करेंगे तो ये locally save हो जाएगा keyword हमारी app में कहां कहां use होगा उसको भी अभी जानेंगे जाएगा मत वीडियो बहुत बहुत जादा important है तो guys ये save कर लेते हैं प influencer marketing agency ले लेते हैं और हम कर देते हैं इसको save guys याद रखिएगा influencer marketing agency बाकी सब हम वापिस से आके बताएंगे पहले हम ये check कर लेते हैं कि save कहां होता है sorry guys ये tools में जाकर save हो जाता है citation manager में अगर आप free version यूज़ कर रहे हैं तो free version में save का feature नहीं मिलता save का feature सिर्फ premium version के लिए है citation content में बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आप देख रहे हैं यहाँ पे influencer marketing agency आ गया है पुराने keywords भी यहाँ पे हैं और जो जो आप save करते जाएंगे वो यहाँ एड होता जाएगा यहाँ एड होने से guys मतलब नहीं है यह use भी होगा जैसे for example citation manager में generate site title and description using keyword करना है तो यहा जैसे कि आप post में आएंगे guys post में आने के बाद आपको अपने post के बारे में को description लिखना है तो आप keywords से लिखेंगे definitely उससे related आपने image बनाई होगी यहाँ कि post आप लिक करेंगे create using AI पे तो यहाँ पे भी वो keywords आपको दिखेंगे बस आपको keyword select करना है generate करना है and the work is done simple आप generate कर suggestions देने होते हैं जो लोग use करें premium version यह भी उनी के लिए है suggestions में भी आपको यह keywords नजर आएंगे तो आप उनका use कर सकते हैं आपको copy paste नहीं करना नहीं याद करना है उसको guys इसके अलावा भी guys कई जगे पे है जैसे की tools में यह category finder में आपको keyword दिख जाएंगे तो आपको category उस keyword पे find करना कि कौन सी best category है कौन से competitors है यह इस vertical option से पता चलता है geogrid से आपको geogrid report मिलती है वहाँ पे भी आपको यह keywords मिल जाएंगे guys फिर guys हमारा सबसे मुख्य और सबसे जादा popular और काम का option local search rank जिसे आप local keywords पे अपनी search rank पता लगा सकते हैं बढ़ रही है घट रही है क्या हो रहा है जैसे आपको नीचे stats दिख रहे हैं यहाँ पे भी आपको help मिलेगी तो help को यहाँ पे भी आप select कर सकते हैं तो जो keywords आप save कर आ लेंगे select कर लेंगे उनको इन सब जगे देख सकते हैं अब आईए वह पेस आ जाते हैं अपने local keywords पे अभी क्योंकि इसमें काफी कु सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे हम आ गए सिर्फ आपको बताने के लिए मैं यहाँ से change किया था मैंने page तो guys यह सारे results आने थे save का मैंने बता दिया आपको save premium में होगा और कहां यह keywords दिखेंगे अब सबसे important चीज़ guys हम करेंगे यहाँ पे यह भी premium का part है और पे tokens use होंगे एक token use होगा एक बार में तो अगर मैं marketing agency के बारे में जानना चाहता हूँ कि यह locally use होता है के नहीं तो मुझे क्या करना है खाली मुझे इस icon पे click करना है जो कि आपको यह shop का icon दिख रहा है और यहाँ पे आपको यह बार चलता नजर आएगा guys means कि अब यह search कर गूगल पे जाके कि इस keyword पे आपके city में कौन कौन से business profiles है हैं भी के नहीं अगर businesses में zero आता है guys तो मतलब यह keyword local business में use नहीं हो रहा है तो यह local keyword नहीं है local business के लिए useful नहीं है अगर इसमें कोई भी number आ जाता है that means यह local के लिए use हो सकता है अब यह 20 plus तो दिखा रहा है guys आप स businesses कौन से हैं तो guys यह 20 plus यानि 20 ही businesses आपको दिखाएगा top 20 और कैसे दिखाएगा वो मैं आपको बताता हूँ वो दिखाएगा export से अगर हम export बिना इसको करे करते guys तो simple यह जो भी stats दिख रहा है यह सारा आ जाता है excel में अब हमने क्योंकि यहाँ पे बिजनेस एक को कर लिया ह तो अब हम export करके excel sheet देखेंगे कि क्या हुआ अब हम मैंने click किया guys excel sheet download हो चुकी है अब इस excel sheet को मैं browser में open करूँगा आप लोगों के लिए guys कुछ automatically इस तरह का time, date, day, month सब कुछ आ जाएगा sheet के name में तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी यह थी हमारी default search जो थी और यहाँ business found 20 थे तो अगर मैंने एक keyword का सर्च किया है तो यहाँ पे एक और sheet add हो जाएगी और 20 businesses guys यह हैं जैसा कि आपको screen पे दिख रहे हैं इनके address है इनके reviews हैं किती rating है और कौन कौन सी category यह use कर रहे हैं guys इतनी सारी information आपको यहाँ पे मिलती है एक बार और guys आपको करके दिखा देता हूँ एक keyword और guys एक keyword गाइस करता हूँ influencer marketing agency तो guys इस पे भी हैं और हम फिर से एक file export कर लेते हैं और यह guys नई file होगी और इस नई file को भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा guys तो guys आप देख रहे हैं यह दूसरी file है यह पहली वाली file थी इसमें दो sheets थी keyword और वो keyword के बारे में detail जो कि हमारा local keyword हमने सर्च किया है अब इस दूसरी file में जो कि just अभी मैंने आपके की है इसमें आप देखेंगे एक और sheet add हो गई इसमें influencer marketing agency स इतनी भी information है वो आगई जो कि आप देख लीजिए compare कर लीजिए बिल्कुल different है इन दोनों sheets को देख लीजिए आप दोनों sheets का time date जो है आगे पीछे है खाली और इसमें 3 sheets हैं इस वाले के अंदर पहले वाले में 2 sheets थी तो guys ये था local search का हमारा option जो कि बहुत बहुत powerful है और ये अकेला एक ऐसा option है जो कि आपको local keyword find करके देता है guys local keyword वो keyword है जो keyword तो है google पे google पे तो लगबग सारे ही keywords पे कुछ न कुछ आपको मिल जाएगा या zero search volume दिखा देगा बट उस keyword पे अगर business exist करते हैं आपके city में तभी वो guys local keyword के लिए use होने का मतलब है क्योंकि तभी आप उस competition से compete कर पाएंगे otherwise एक नए keyword पे अपने आपको rank करा करके आपको कोई बहुत benefit नहीं मिलेगा क्योंकि उन सारे keywords पे लोग search करने हैं तभी वो actually में उन profiles पे traffic आ रहा है तो वो ही keywords आपको भी चाहिए वो ये keywords निकाल करके आपको देगा तो guys ये था ये option GBPGM app का इसको use करिए और जाद जाद आपने दोस्तों से भी इसको guys share करिए जिससे की वो भी इसका lab उटा सकें कोई भी keyword का tool free नहीं है अगर आप local keyword search नहीं भी करते हैं तो normal keyword आप इसमें free में कर सकते हैं तो guys ये था एक amazing tool हमारे GBPGM app में another नया tool जो की है local keyword research का tool plus keyword research का tool भी I believe आपको ये पसंद आएगा आपके लिए helpful रहेगा और आपके google business profile को rank कराने में definitely definitely अपना role निभाएगा तो guys मिलते हैं with some new feature with some new trick related to digital marketing and google business profile thanks for watching this video